नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनटीपीसी बारहवीं लेवल और ग्रेजुएशन लेवल अभी तक कितने Form अप्लाई किए गए हैं, कौन सा जोन में कितना कितना Form भरा जा रहा है, आपको सभी जोनों का हमने यहाँ पर डाटा लिख रखा है। ये आपका बारहवीं लेवल वाला है, कहाँ पर हमने पांच जोन लिख रखा है, सबसे ज्यादा कौन सा जोन में बच्चा Form अप्लाई कर रहा है, ताकि आप उसके अकॉर्डिंग Form अप्लाई कर सको जहां पर कम अभी कंपटीशन है, अगर आपने Form नहीं भरा है तो। साथ में ग्रेजुएशन लेवल का भी हम आपको बताएंगे टोटल सात कौन सा जोन है जहां पर सबसे ज्यादा बच्चा Form अप्लाई कर रहा है। अब एक चीज से जो सो सतर्क रहिएगा, कोई बता रहा है कि अस्सी लाख Form भरा गया है, कोई बता रहा है कि नब्बे लाख Form भरा गया, भैया भूल जाओ, सब फेक है डाटा, जितना इतना हो ही नहीं सकता डाटा दोस्तों, क्योंकि आप लोग आप एग्जाम्पल के तौर पर ग्रुप डी का वैकेंसी ले लो, एक लाख से ज्यादा वैकेंसी आया था, एक करोड़ पंद्रह लाख बच्चे Form अप्लाई किए थे। अभी इसी साल का एग्जाम्पल हो ना, एएलपी का जो वैकेंसी निकल के आया ना दोस्तों, उसमें बाद उन्नीस लाख बच्चा अप्लाई किया, टेक्नीशियन में इक्कीस लाख बच्चा अप्लाई किया। अभी टेक्नीशियन का दोबारा Form ओपन हुआ तो हो सकता है ज्यादा बच्चा बढ़ जाए, क्योंकि दोस्तों जो नया बच्चा उसको भी मौका दिया जा रहा है तो तीस लाख हो सकता है। जब उसमें दोस्तों तो आपका तीस लाख है तो एनटीपीसी में क्या बढ़ के ज्यादा हो जाएगा। और एक सूचना हमें यह भी मिल रही है ना, जो बारहवीं लेवल का वैकेंसी है दोस्तों, ये वाला बात कर रहा हूँ ट्वेल्थ लेवल वाला में, इसमें बच्चा का रुचि नहीं दोस्तों, Form ही बच्चा नहीं अप्लाई कर रहा, बहुत कम Form फिलअप हो रहा है दोस्तों। तो हम इस वीडियो में सारा कुछ आपको बताएंगे कौन सा जोन में सबसे ज्यादा बच्चा Form अप्लाई कर रहा है, ये डाटा हम कहाँ से लाए। देखो हम एक तो बच्चे के सर्वे करते हैं, बच्चे से हम, हम पूछते हैं, हमारा तो बहुत सारा बच्चा है भैया, नौ लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर है, तो बच्चे से हम पूछते हैं आप बताओ कौन सा जोन में Form अप्लाई किया, तो उस आधार पर। साथ में दोस्तों साइबर कैफे से हमारा संपर्क है, तो साइबर कैफे से भी हम डाटा एकत्रित करते हैं कि साइबर कैफे से पूछते हैं बताओ कौन सा जोन में बच्चा ज्यादा Form अप्लाई करा, तो उससे डाटा मिलता है। कोई अपने मन गलत कहानी बना रहा है कि भैया मुंबई में पाँच आपका पचास हजार, कोई बता रहा है पैंतीस हजार, ऐसे और हर जोन को बता रहा है, सारा का सारा फेक डाटा है। ऐसा कोई आप सम, मतलब वीडियो देख रहा हो तो उससे बच कर रहना। चलिए वीडियो को शुरू करता हूँ। सबसे पहले आपको बताते हैं ना, आपका ग्रेजुएशन लेवल पर सबसे ज्यादा बच्चा कहां पर Form अप्लाई कर रहा है।
अब देखिए दोस्तों, आपको एनटीपीसी की तैयारी कहां से करनी है पहले ये बता देता हूं। देखो इसके लिए आपको चक्षु पब्लिकेशन का बुक लेना है। ये जो आप देख रहे हो ना, ये STUDY GUIDE है। और STUDY GUIDE की खासियत ये है ना दोस्तों, एक तो आपका संपूर्ण थ्योरी के साथ आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, साथ में आप देखोगे ना इसमें प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी शामिल किया गया है चैप्टर वाइज। साथ में आपको तीन सॉल्व पेपर मिलेगा और चौबीस सौ पचास से ज़्यादा बहुवैकल्पीय प्रश्न भी देखने को मिल जाएगा अकॉर्डिंग टू सिलेबस जो कि होने वाला है, जिससे आपका कंप्लीट तैयारी हो जाएगा। साथ में दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है। अगर तैयारी को और मजबूत करना चाहते हो तो प्रैक्टिस सेट ले लीजिएगा, डेली एक एक प्रैक्टिस सेट लगाइएगा। कुल मिलाकर इसमें पच्चीस प्रैक्टिस सेट आपको दिया गया, जिससे तैयारी आपका और भी अच्छा हो जाएगा। अगर आपको चैप्टर वाइज बुक लेना है, जैसे दोस्तों छह हज़ार प्लस ये जो आपका रीजनिंग का चैप्टर वाइज चक्षु पब्लिकेशन का सॉल्व पेपर है, ये दोस्तों आप देख रहे हो ये मैथ का चैप्टर वाइज सॉल्व पेपर है, जिसमें छह हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। और ये दोस्तों आपका छह हज़ार नौ सौ से ज़्यादा क्वेश्चन समान अध्ययन का चैप्टर वाइज है सॉल्व पेपर। तो अच्छा खासा इन तीनों बुक्स के माध्यम से और ये ऊपर जो मैंने बताया आपका तैयारी होने वाला है। इन सभी बुक्स का लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से ऑनलाइन ले सकते हो या नदी के बुक शॉप पर मिल जाता है, वहाँ से भी ले सकते हो।
चलिए आगे के डिटेल्स बताते हैं। सबसे पहले एक चीज ध्यान रखिएगा, ये तेरह अक्टूबर इसका लास्ट डेट है, बात समझिएगा, तेरह अक्टूबर है, अभी बच्चा ज्यादा Form नहीं अप्लाई किया है। सबसे एक नंबर पर बच्चा कहाँ Form अप्लाई कर रहा है, देखो वैकेंसी से सबसे ज्यादा एक नंबर पर आप लोग देखोगे कलकत्ता में है, लेकिन एक नंबर पर सबसे ज्यादा जो बच्चा Form अप्लाई कर रहा है ना मुंबई में। ग्रेजुएशन स्तर पर अगर फॉर्म भर रहा है, एक नंबर पर मुंबई का डाटा निकल के आया है। ये जो मैं डाटा आपको बता रहा हूँ, आज को तारीख भी मैं आपको नोट करके बता देता हूँ। देखो ये आपका दोस्तों जो डाटा है ना, ये 30 सितंबर का रात के 8 बजे तक का है। ये दोस्तों आपको वीडियो देखने को मिलेगा 1 अक्टूबर को, ठीक है। तो ये दोस्तों ध्यान रखिएगा, 30 अक्टूबर रात 8 बजे तक का मैं डाटा आपको बता रहा हूँ, सितंबर, माफ कीजिएगा, 30 सितंबर का। तो मुंबई एक नंबर पर सबसे ज्यादा बच्चा फॉर्म अप्लाई कर रहा है। दूसरा आपका कौन सा है भैया? दूसरा आपका कोलकाता है। दूसरा नंबर पर कोलकाता में सबसे ज्यादा बच्चा फॉर्म अप्लाई कर रहा है। तीसरा अगर भुवनेश्वर बात करें तो भुवनेश्वर है, ठीक है। तीसरा भुवनेश्वर में सबसे ज्यादा वैकेंसी थर्ड नंबर पर है, तो भैया भुवनेश्वर तीसरा नंबर रहेगा। चौथा नंबर भैया ये देखो, ये वाला 516 वैकेंसी अहमदाबाद, जबकि उससे ज्यादा वैकेंसी आपका बिलासपुर में है, लेकिन बिलासपुर में नहीं, बिलासपुर आपका पांचवा नंबर पे है। तो बिलासपुर ट्राई करना है तो कर सकते हो, फिलहाल अभी तक का दोस्तों आपको सुरक्षित मान सकते हो। फिर आपका आता है भाई छठा नंबर पर गुवाहाटी और सातवां नंबर पर आपका बेंगलोर। तो ये दोस्तों आपका क्रम है, जैसे जैसे वैकेंसी है ऐसे बच्चा नहीं भर रहा है। सबसे ज्यादा वैकेंसी आपका कोलकाता में, लेकिन सबसे ज्यादा भर रहा है मुंबई में। वैसे ही दोस्तों आपका देखो चौथा नंबर पर सबसे ज्यादा वैकेंसी आपके बिलासपुर में है, लेकिन चौथा नंबर पर भर रहा है आपका कहां पर, ये आपका अहमदाबाद में। तो ये दोस्तों ऊपर नीचे हो रहा है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब कोई बता रहे हैं कि भैया मुंबई में पचास हजार, कोई बता रहा है भुवनेश्वर में ये, ये सब भूल जाओ, सब फेक, फेक, फेक डाटा है दोस्तों। एक अंदाज लगा कर कोई बता सकता है तो वो ठीक है भैया चलो इतना भरा गया होगा, लेकिन अभी कुछ ऐसा नहीं है। ये कब पता चलेगा दोस्तों एग्जैक्ट कितना बच्चा फॉर्म अप्लाई कर रहा है, ये आरटीआई आप जो, जो लास्ट में आप लोग लगाओगे ना, हम लगाएंगे दोस्तों, आपको लगाने की जरूरत नहीं है, हम लास्ट में आपका टोटल फॉर्म कितना फिलअप हुआ बताएंगे हर एक जोन वाइज, ठीक है। तो अभी आपको ये डाटा मान के चलना है कहाँ पर बच्चा, बच्चा सबसे ज्यादा फॉर्म अप्लाई कर रही है। तो हमने बताया आपका ग्रेजुएशन लेवल का। अब बात करते हैं ट्वेल्थ लेवल का दोस्तों, बहुत कम बच्चा फॉर्म अप्लाई कर रहा है। ज्यादातर जितना बच्चा आ रहा है ना दोस्तों 100 में से तो 70% आपका भैया ग्रेजुएशन वाला, जाहिर सी बात है क्योंकि इसका कम डेट है, इसका 7 दिन ज्यादा डेट है, तो धीरे धीरे जैसे डेट नजदीक आएगा ना, अभी तो 20 दिन समय है, तो बच्चा धीरे धीरे इसमें इंक्रीज होगा। अभी देखो इसमें दोस्तों एक नंबर पर मुंबई में वैकेंसी था, तो एक नंबर पर भैया मुंबई ही है। मुंबई पर एक सबसे ज्यादा बच्चा अप्लाई कर रहा है 12वीं लेवल पर। आप कमेंट में बताओ आपने कौन सा जोन में फॉर्म अप्लाई किया है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगर अप्लाई नहीं किया है तो कौन सा जोन में सोच रहे हो, इससे कुछ आइडिया मिलेगा अगर इसके अकॉर्डिंग जाना चाहते हो तो। दूसरा कौन सा है भाई, दूसरा आपका भैया कोलकाता है, सेम जिसमें ज्यादा वैकेंसी ट्वेल्थ लेवल का वो सिलसिला चल रहा है। तीसरा कौन सा है भाई, इसमें देखो ऊपर नीचे हो गया ना, प्रयागराज बहुत खतरनाक जोन है दोस्तों, इसका वैकेंसी ज्यादा भी रहेगा ना, हमने आपको बताया था, लेकिन कट ऑफ हमेशा हाई जाता है। कारण क्या है, जो ऑलरेडी काम कर रहा है अलग अलग जॉब दोस्तों, सरकारी जॉब, वो सोचता है कि हम पास में आ जाए, प्रयागराज एक सेफ जोन रहेगा, तो वहां पर कोशिश करता है, इसलिए कट ऑफ हाई जाता है। और इसमें दोस्तों आप लोग देखोगे हाई ही कट ऑफ जाएगा, इसलिए बच्चा इसको अवॉइड कर रहा है, इसको छोड़ रहा है। तो ये दोस्तों आपको ये बताया चौथा नंबर पर है, जबकि वैकेंसी देखो दो सौ आपका सैंतालीस, दो सौ, तीन सौ नवासी, एक सौ से ज्यादा, ज्यादा वैकेंसी ज्यादा है, एक सौ दो सौ आपका अच्छा खासा वैकेंसी है, आप एक सौ चालीस के आसपास वैकेंसी ज्यादा है। पांचवा नंबर पर आपका ये है अहमदाबाद, देख लो। तो ऐसे बच्चा अप्लाई करते इसमें अभी आप चाहते हो तो कहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, अभी आप चाहते हो तो ये देखो कोलकाता ठीक ठाक लग रहा है वैकेंसी को अकॉर्डिंग, यहाँ पर कर सकते हो। या आप, आप अगर हम बात करें दोस्तों अभी प्रयागराज में जब कट ऑफ ज़्यादा जाता है इसको अवॉइड ही कर सकते हो आप लोग। बाकी ये पाँच में से कहीं भी, भी आप ट्राई करो। अभी तो नया नया अभी डाटा और भी बदलेगा तो हम मैं बोलूँगा अभी वेट कर लो दोस्तों, अगर आप दस दिन आठ दिन समय रहेगा उस टाइम आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी इसका अगर बात करें तो तेरह दिनों का समय लगभग लगभग बचा हुआ है, तो अभी चार पाँच दिन रुक के भी इसमें देख सकते हो कहाँ उतार चढ़ाव हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप लोग फॉर्म भर सकते हो। तो ये दोस्तों हमने आपको जानकारी बताया। अब आपको हम बता सकते हैं कि भैया एग्जाम के बारे में पूछते रहो तो भैया एग्जाम में बहुत समय अभी बताता हूं कैसे। ए एल पी इसका एग्जाम नवंबर या दिसंबर में चर्चा है कि होगा। टेक्नीशियन का दोबारा ओपन कर दिया है दोस्तों, रीओपन अभी फॉर्म भरवाएगा तो टेक्नीशियन का भी next year, next next year में अगर हम बात करें तो ये दोस्तों आपका जनवरी या फरवरी भी जा सकता है। अगर एग्जाम जनवरी में स्टार्ट हो तो फरवरी तक जाएगा। फिर आपका आरपीएफ का है, आरपीएफ कांस्टेबल, फिर एसआई, फिर दोस्तों आप देखोगे ना तो फिर आपका जो जूनियर इंजीनियर का निकला हुआ था रेलवे में दोस्तों, कौन सा रेलवे में दोस्तों, ठीक है, जेई का वो होगा, फिर ना एनटीपीसी का होगा। तो इस सब में अभी पाँच छः महीना कम से कम लग जाएगा। तो अगला साल आसानी से मार्च के बाद आप लोग तैयारी अभी से करो तो अच्छा तैयारी हो जाएगा। ये दोस्तों हमने आपको जानकारी बता दिया। कोई सवाल कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से आप लोग पूछ लीजिएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।